लोकतंत्र का चौथा स्तंभ जिसे मीडिया कहा जाता है, और मीडिया जो है लोकतंत्र के चौथा स्तंभ, और कहीं ना कहीं ये चौथा स्तंभ वही है जो लगातार आपके मुद्दों को उठाता है, लगातार आपके मुद्दों को प्रशासन तक पहुंचाने का काम करता है और आपकी खबरों को या फिर आपके मुद्दों को या फिर कहा जाए आपके साथ हो रहे दुर्व्यवहार या फिर आपके साथ हो रहे अत्याचार को प्रशासन तक पहुंचाने का और आपको न्याय दिलाने का काम जो है वो पत्रकार करता है, यानी कहा जाए कि मीडिया करता है। और ऐसा ही कहीं ना कहीं मीडिया को प्रसाद मिलता हुआ नजर आया। कल का वाकया आपको बता दें, करनाल की खबर है ये। aakarshan uppal की बात की जाए जो कि I B N twenty four news network के मालिक हैं या कहा जाए पत्रकार हैं और काफ़ी दिनों से पत्रकारिता का जो है पेशा वो कर रहे हैं और लगातार समाज के कई मुद्दों को उठाते हैं, जैसे कि हम भी मुद्दे उठाते हैं। लेकिन कल का जो वाकया है, कल एक ऐसा ही एक खबर कहा जाए कि आपके जन मुद्दे, यानी कि कहा जाए कि एक तहसीलदार के द्वारा रजिस्ट्री को ना करने का एवज में काफ़ी भीड़ लग जाती है, या कहा जाए कि तहसीलदार जो है लोगों की समस्याओं को सुनने के लिए उनके पास समय नहीं होता है, उस खबर को दिखाने के लिए aakarshan uppal जो I B N twenty four news के मालिक हैं वो पत्रकारिता करने के दौरान तहसीलदार के ऑफिस में पहुंच जाते हैं और जो जिसको पीड़ित जो शिकायत करता है उसके कहने पर एक खबर वो करते हैं। अमूमन खबर की जाती है, आप लोग हमें फ़ोन करते हैं और समस्या बताते हैं और उसके बाद कहीं ना कहीं हम अपनी जान को जोखिम में डालकर आपकी खबर को प्रमुखता से दिखाने का काम करते हैं। और वही काम जो है aakarshan uppal ने जो I B N twenty four news के जो मालिक हैं उनके द्वारा खबर की गई और उसके बाद देर रात उनको अरेस्ट कर लिया गया। आपने सही सुना, उनको कल देर शाम को अरेस्ट कर लिया गया। हालांकि ऐसा कई बार होता है, पत्रकार खबर के लिए निकलता है, आप फोन करते हैं, हम लोग खबर पे आपके आ जाते हैं और उसके बाद ये नहीं पता होता कि हम घर कब पहुंचेंगे, घर पहुंचेंगे भी नहीं पहुंचेंगे, हमारे साथ मारपीट होगी या सही सलामत घर पहुंच जाएंगे, सर क्या हमारा फूटेगा या नहीं फूटेगा, इन सब बातों की कोई गारंटी नहीं होती है। कल के दिन की बात है, कल देर शाम की बात है, aakarshan uppal जब दिन के दिन में ये खबर की थी, उसके बाद aakarshan uppal ने आ, शाम के टाइम जब सैर करने, अमूमन सैर करने निकलते हैं तो सैर करने निकलते हैं और आठ बजे करीब में उनका फ़ोन स्विच ऑफ हो जाता है। घर वाले फ़ोन करते हैं, फ़ोन बंद आता है और उसके बाद कहीं ना कहीं दो घंटे तक कोई अता पता नहीं होता कि फ़िलहाल aakarshan uppal जो है वो कहाँ गए। लेकिन जब aakarshan uppal के बारे में जानकारी मिली तो जानकारी ये मिली कि फ़िलहाल उन्हें पुलिस ने हिरासत में ले लिया है, पुलिस ने उन्हें अपना डिटेन कर लिया है और कई धाराओं के अंदर तहत उनके ऊपर मामला दर्ज कर लिया गया। बात परिवार की माने तो परिवार का कहना है कि aakarshan uppal से जो बातचीत हुई है तो aakarshan uppal ने पुलिस को यहाँ तक भी कहा था कि हाँ, मैं अपने घर तक अपनी गाड़ी को खड़ी कर देता हूँ, अपने मोबाइल को घर दे छोड़ देता हूँ या फिर अपने घर में सूचना दे देता हूँ कि फिलहाल मेरे साथ क्या कुछ हो रहा है, उसके बाद मैं पुलिस थाने में अपने आप आ जाता हूँ। लेकिन पुलिस ने उनकी कोई भी बात नहीं मानी और फिलहाल उन्हें अरेस्ट कर लिया। जिसके बाद पंचकुला, उसके बाद पंचकुला की बात की जाए, हिसार की बात की जाए, चंडीगढ़ की बात की जाए, कहा जाए पूरे हरियाणा के जो कहीं ना कहीं जो लोग हैं या उनके जो फ़ैन फॉलोअर्स हैं वो लगातार करनाल पहुंचते हुए नजर आए।
लगातार एसपी का, एसपी कार्यालय है या फिर कहा जाए एसपी का जो घर है वो भी घेरा गया और कई तरह के जो संगठन के लोग हैं वो भी पहुंचते हैं समर्थन देते हुए और कहीं ना कहीं इस गिरफ्तारी का विरोध करते हैं। वाक्य मैंने आपको बताया कि खबर करने गए थे, तहसीलदार के खिलाफ एक खबर थी, तहसीलदार जो है सरकारी काम में बाधा डालने का आरोप लगवा दिया जाता है उनकी तरफ और सरकारी काम में अब कहीं ना कहीं परिवार की बात अगर मानी जाए तो परिवार का कहना ये है कि सरकारी काम जब कर ही नहीं रहे थे तो बाधा कहाँ से आ गई। आप समझिए, तहसीलदार जो हैं, तहसीलदार अपने कमरे में नहीं थे, ऑफिस में नहीं थे। उसके बाद aakarshan uppal वहाँ खबर करने पहुँचते हैं, उस पूरी खबर की वीडियोग्राफी लगातार की गई थी और उस पूरी खबर की कहीं ना कहीं वीडियोग्राफी भी मौजूद है। लेकिन बावजूद उसके इस तरह संगीन आरोप लगाए जाए और ऐसे ऐसे धाराओं के अंदर मामले दर्ज किए गए, करीबन करीबन आठ धाराएं लगाई गई हैं, जिसमें से सरकारी काम में बाधा और महिला से छेड़छाड़ के आरोप लगाए गए हैं। अब आप समझिए, पत्रकार अपना धर्म करने गया था, पत्रकार अपना कर्म करने गया था, पत्रकार अपनी खबर करने गया था, लेकिन उसे प्रसाद मिला और प्रसाद एफआईआर के तौर पे मिला। और फिलहाल पूरा परिवार जो है वो रात भर जो है चौकी के बाहर, थाने के बाहर और कहीं ना कहीं एसपी के घर के सामने धरने लगा के बैठे हुए थे। लेकिन आज की बात की जाए, आज तमाम पत्रकार समूह जो है, चाहे हिसार की बात की जाए, हिसार से हमारे एच आर ट्वेंटी न्यूज़ के जो है दीपेश या फिर जो संस्कार क्रांति के जो कर्मू है, वो लगातार ऐसे कई बड़े-बड़े पत्रकार जो हैं वो फिलहाल वहाँ मौके पर पहुँचते हैं और कहीं ना कहीं आई सपोर्ट का जो अभियान है वो लगातार चलाया जाता है। अभी अभियान तो चलेगा, लेकिन साहब आपको समझना ये पड़ेगा कि एक पत्रकार जो है वो आपकी खबरें, आपके मुद्दे उठाने के लिए कहीं ना कहीं खुद मुद्दा बन जाता है। और इन सब चीज़ों को देखने के लिए अगर आप साथ नहीं देते हैं या फिर मैं साथ नहीं देता हूँ, आप साथ नहीं देते हैं या समाज अगर पत्रकार का साथ नहीं देगा, तो आप समझिए कि आने वाले समय में पत्रकार आपके लिए काम क्यों करेगा। आप समझिए, आपकी गली खराब है, आप पत्रकार को याद करते हैं, आपकी सड़क टूटी है, पत्रकार को याद करते हैं, आपके साथ लोन में भ्रष्टाचार हुआ है, पत्रकार को याद करते हैं, आपके सरकारी काम में किसी ने रिश्वत ली है, पत्रकार को याद करते हैं, कोई एक्सीडेंट हो गया है, आपको क्लेम नहीं मिल रहा है, पत्रकार को याद करते हैं, ज़मीन का कोई मसला है, पत्रकार को याद करते हैं, आपके साथ धोखाधड़ी हुई है, पत्रकार को याद करते हैं। लेकिन साहब जब पत्रकार के साथ धोखाधड़ी की जा रही है, फिर पत्रकार को आ, पुलिस के द्वारा तंग किया जा रहा है या फिर उसके ऊपर झूठे केस में फंसाया जा रहा है, तो उसका सहायता कौन करेगा, उसकी मदद कौन करेगा? कहीं ना कहीं हमें सबको एकजुट होकर उस पत्रकार का साथ जरूर देना होगा जो पत्रकार आपके लिए लड़ता है, आपके मुद्दों के लिए लड़ता है और लगातार प्रशासन से आपके लिए भिड़ता भी नजर आता है। विजय सवेरा समाचार पत्र और विजय सवेरा की पूरी टीम जो है फिलहाल I B N twenty four news के जो संपादक है या कहा जाए aakarshan uppal के साथ और उनके पूरे परिवार के साथ खड़ी है। फिलहाल जो डिजिटल लड़ाई है वो लगातार लड़ी जा रही है, लेकिन साथ साथ में जो परिवार के साथ मिलकर लड़ाई लड़नी है उसके लिए भी हमारा परिवार या फिर विजय सवेरा समूह जो है वो फिलहाल कल करनाल जाने की तैयारी कर रहा है और फिलहाल सारा कुछ जो वाक्य है वो देखा जाएगा, समझा जाएगा, जो मदद बन पड़ेगी हमारे साथ वो की जाएगी। लेकिन कहीं ना कहीं आज अगर आप उनकी खबरें देखते हैं तो आपको भी आई सपोर्ट जो ट्विटर के ऊपर जो उन्होंने एक मुहिम चलाई गई है, I support कर कर कहीं ना कहीं उनका साथ दीजिए। और फिलहाल ऐसे ऐसे पत्रकार जो आपके समाज में है, जिन्हें आपको लगता है कि ये आपके मुद्दे उड़ा उठाते हैं, आपके लिए लड़ते हैं, आपके लिए झगड़ते हैं, आपके लिए प्रशासन से भिड़ पड़ते हैं, तो कहीं ना कहीं आप ऐसे ऐसे सभी पत्रकारों का साथ जरूर दीजिए, क्योंकि एक पत्रकार अगर समाज में नहीं आपकी मदद करेगा तो नेता लोग तो आपकी क्या मदद करते हैं ये आपको भली भांति पता है। जय हिंद।